डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो एक अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक पर है और टॉपिक है सूर्य ग्रहण। 20 APRIL 2023 को सूर्य ग्रहण लगने वाला है और सूर्य ग्रहण का ज्योतिषीय महत्व बहुत होता है, क्योंकि सूर्य ग्रहण न केवल जातकों की कुंडली पर प्रभाव डालता है बल्कि पूरी दुनिया, देश और दुनिया पर प्रभाव डालता है। देश और दुनिया में अगले छः महीने में किन तरह की गतिविधियां हो सकती हैं, किस डायरेक्शन में चीज़ें जाएंगी, वो सूर्य ग्रहण से ही पता चलता है। और इसका प्रभाव जातकों की कुंडली पर भी होता है। लेकिन जहां देश और दुनिया पर इसका प्रभाव अगले छः महीने तक रहता है, जातकों की कुंडली पर या जातकों के जीवन में इसका प्रभाव दो हफ्ते से एक महीने तक रहता है। तो इस वीडियो में हम इस सूर्य ग्रहण के कारण जो जो चीज़ें घटित हो सकती हैं, जो जो प्रोबेबिलिटीज़ बन सकती हैं, उन सब पर चर्चा करेंगे। पूरी दुनिया की भी बात करेंगे कि दुनिया में क्या क्या असर देखने को मिल सकता है, देश की भी बात करेंगे और उसके बाद बारह लग्नों की भी बात करेंगे कि बारह लग्न के जातकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है और हर लग्न के साथ कुछ उपाय भी मैं अवश्य बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं सूर्य ग्रहण के इस महत्वपूर्ण वीडियो का। सबसे पहले बात करेंगे कि दुनिया पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है। सबसे पहले बात करते हैं कि दुनिया पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। जब हम दुनिया की बात करते हैं तो मेष लग्न को ज़्यादा प्रेफरेंस देना चाहिए, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली मेष लग्न से ही बनती है। अब देखिए, ग्रहण लग रहा है, प्रथम स्थान में ही लग रहा है और सूर्य ग्रहण यानी कि ग्रहण किस पे लगा? सूर्य महाराज पर। सूर्य कई चीज़ों को डिनोट करते हैं, पॉलिटिक्स, पावरफुल लोग। तो जो ग्रहण लग रहा है इसके कारण क्या होगा, जो आने वाले छः महीने हैं आप देखेंगे कई पावरफुल लोग, कई ऐसे लोग जो बहुत नोन हैं, पावरफुल हैं, बिजनेसमैन हो गए, पॉलिटिकल पॉलिटिकल लीडर्स हो गए, आने वाले छः महीने में उनका डाउनफॉल स्टार्ट हो जाएगा। कुछ ऐसे बड़े बड़े लीडर्स जो बहुत लंबे समय से रूल कर रहे हैं, उन वो कहीं ना कहीं अपने उस रूल के अंत की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे, उनका डाउनफॉल स्टार्ट हो जाएगा। ये वो समय भी होता है जब किसी बड़े वर्ल्ड लीडर के साथ कोई दुर्घटना हो सकती है, उनके साथ कोई हादसा हो सकता है। मुझे याद है पिछले साल सूर्य ग्रहण के बाद जो साल के मध्य में एक घट घटित हुआ था, उसके आसपास मैंने एक वीडियो बनाई थी जहाँ पे मैंने कहा था किसी वर्ल्ड लीडर की हत्या हो सकती है और उसके कुछ ही समय बाद जो जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे शिंजो अबे, उनकी हत्या हुई थी। तो ऐसा ही कुछ दिख रहा है कि किसी बड़े पॉलिटिकल लीडर के साथ कोई हादसा या कोई दुर्घटना या कोई ना कोई उनके खिलाफ कुछ कर सकता है। अब जब भी सूर्य ग्रहण होता है या कोई भी ग्रहण होता है, उसके आसपास कोई नेचुरल कैलेमिटी, कोई नेचुरल डिजास्टर भी घटित होता है। अगर आप उठा के देख लें, जो अधिकतम भूकंप होते हैं वो अमावस्या या पूर्णिमा के आसपास आते हैं। जो बड़ी बड़ी नेचुरल घटनाएं होती हैं वो भी अमावस्या, पूर्णिमा या फिर ग्रहण के आसपास ही होती हैं। इसलिए जब ग्रहण घटता है, ग्रहण होता है, तो उसके आसपास कोई ना कोई नेचुरल डिजास्टर भी होता ही है। अभी पीछे मेरे ख्याल से जनवरी में मैंने प्रेडिक्शन कही थी कि भूकंप आएगा, लेकिन खैर वो मैंने सिर्फ इंडिया को लेकर किया था, लेकिन उसी समय के आसपास टर्की में भी एक बहुत बड़ा भूकंप आया था। तो अभी भी यही दिख रहा है कि आने वाले समय में कोई बड़ा नेचुरल डिजास्टर हो सकता है। इसका एक और कारण है, अभी मई में भी एक और लूनर एक्लिप्स, जिसको चंद्र ग्रहण कहते हैं, वो भी होगा। वाराहमीर जो, जिन्होंने ये सारा मंडेन एस्ट्रोलॉजी, ये सब कुछ मैदानी ज्योतिष के अंडर आता है। एक होता है जो हम क्लाइंट से हैंडल करते हैं, उनकी जिसको होरा कहते हैं, जो हम कुंडली का विश्लेषण करते हैं। जो मंडेन एस्ट्रोलॉजी होती है, मैदानी ज्योतिष, उसमें कई ऐसे बड़े बड़े ज्योतिषज्ञ हो गए पहले के, जैसे वाराहमीर आदि, उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी किताबें लिखी हुई हैं। वो वाराहमीर जी कहते हैं कि जब भी एक महीने के अंदर, यानी कि तीस दिनों के कालखंड में दो ग्रहण घटते हैं तो कोई बड़ी प्राकृतिक आपदा होती है। अभी मई में भी एक, जैसा मैंने कहा, एक चंद्र ग्रहण है, तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि पूरे दुनिया में कहीं ना कहीं कोई बड़ी प्राकृतिक आपदा आ सकती है। अब देखिए, ये ग्रहण 20 तारीख को लग रहा है और 22 को ये जो ग्रहण जिस राशि में लग रहा है, यानी कि मेष में, वहाँ पर बृहस्पति भी आ जाएंगे, यानी कि प्रभाव बृहस्पति पे भी होगा। बृहस्पति क्या है? फाइनेंसेस। जो रिसेशन का माहौल चल रहा है ये और बढ़ेगा, तेज़ गति से बढ़ेगा। आने वाले दो तीन महीने रिसेशन का बहुत प्रभाव देखने को मिलेगा और जो ले ऑफ्स हो रहे हैं ये भी तेज़ गति से आने वाले कुछ महीनों में होंगे। उसके बाद चीज़ें बेटर होंगी, लेकिन आने वाले जो स्पेशली, क्योंकि ये छः महीने की प्रेडिक्शन होती है सूर्य ग्रहण की, तो स्पेशली जो दो तीन महीने होंगे शुरुआत के, इनमें ले ऑफ्स बहुत सारे होंगे और अभी से उसका प्रभाव देखने को आपको मिल जाएगा। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनमें आप देखेंगे कि उनकी कई गलतियां सामने आएंगी, उनकी बहुत शॉर्ट कमिंग्स सामने आएंगी। एनपीएज, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, पूरी दुनिया में इसका प्रभाव होगा। एनपीएस के कारण रिसेशन का जो प्रभाव है वो और नकारात्मक दिखेगा। एक ऐसा माहौल भी बनाया जाएगा कि सब कुछ बहुत ख़राब होने वाला है और उसका एक मोटिव भी हो सकता है, हिडन मोटिव, जिसका इम्पैक्ट आने वाले कुछ आ, महीनों में हमारे पूरी दुनिया पर देखने को मिलेगा। रिसेशन, जैसा मैंने कहा, ये अपने पीक पर आने वाले कुछ महीनों में पहुंच सकती है। बैंकिंग क्राइसिस, अभी आपने देखा कि अमेरिका में कुछ बड़े-बड़े बैंक क्राइसिस के थ्रू जा रहे हैं और ऐसा ही आने वाले महीनों में देखने को मिल सकता है।
अब क्योंकि यहाँ पे राहु का प्रभाव भी आ रहा है तो जो कंट्रीज़ हैं, बड़ी-बड़ी कंट्रीज़, उनके बीच में आपस में ही कुछ टेंशन और क्रिएट हो सकती है। अब बृहस्पति धर्म के कारक भी है और अगर हम मेष से देखें तो नवम भाव के भी स्वामी हो जाते हैं, यानी कि कुछ रिलीजियस राइट्स, पूरी दुनिया में रिलीजन के नाम पर कुछ झगड़े, कुछ दंगे ऐसे देखने को हमें मिल सकते हैं और किसी रिलीजियस प्लेस पर भी कोई दुर्घटना या फिर कुछ आतंकवादी गतिविधि हो सकती है। अभी दो तीन महीने पहले या चार महीने पहले मैंने एक प्रिडिक्शन करी थी, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं किस वीडियो में, जहां पर मैंने कहा था कि जब चर स्वभाव की राशियों में ग्रहण लगता है या कुछ योग बनते हैं तो विमान हादसे होते हैं। और उसके बाद ही कुछ दिनों बाद जो नेपाल में अभी हादसा हुआ था वो घटित हुआ था। कई लोगों ने कमेंट भी किया था कि उन्होंने वो वीडियो देखी थी। अब क्योंकि ये जो ग्रहण है ये भी चर राशि में ही लग रहा है, यानी कि मेष में, तो चांसेस हैं कि आने वाले कुछ महीनों में कोई विमान हादसा हो सकता है और यहाँ पर किसी बड़ी व्हीकल का, जिसको हम ट्रेन भी कह सकते हैं या बड़े-बड़े व्हीकल्स, उनके हादसों में भी थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है। अब जब मैं कूर्म चक्र इसमें लगाता हूँ तो उसमें नक्षत्र के हिसाब से ये लगता है कि ये जो घटनाएं होंगी, जो ज़्यादा इसका प्रभाव रहेगा इस ग्रहण का, अगर मैं दुनिया के संदर्भ में बात करूँ तो यूरोपियन कंट्रीज़, कनाडा, यूएसए और यूके, इन सारी कंट्रीज़ पर इस ग्रहण का ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। बहुत बड़े political changes throughout the world होंगे और जैसा मैंने कहा रिलीजन एक बहुत हॉट टॉपिक रहने वाला है आने वाले छः महीनों में पूरी दुनिया में। अब क्योंकि यहाँ पे राहु का प्रभाव है तो ऐसा भी हो सकता है कि वायरस, जो कोरोना वायरस है, उसका कोई नया स्ट्रेन दोबारा वापस एक्टिवेट हो सकता है या कोई नया स्ट्रेन आ सकता है। क्राइम रेट बहुत बढ़ेगा पूरी दुनिया में, आप देखेंगे अलग-अलग तरह के क्राइम हो रहे हैं, क्राइम रेट बढ़ेगा और पूरी पूरी दुनिया में एक रिबेलियस सा नेचर रहेगा, यानी कि विद्रोही स्वभाव बहुत रहेगा। एंटी रिलीजियस एक्टिविटीज़ भी आपको देखने को मिलेंगी और क्योंकि जब लग्न में ग्रहण लगता है तो बहुत घृणित कार्य किए जाते हैं। हम कभी-कभी न्यूज़ में देखते हैं कि आ, कुछ ऐसा कोई हादसा हो गया कि ह्यूमैनिटी पर से विश्वास उठ जाता है, रूह कांप जाती है देख के कि कोई व्यक्ति इस स्तर तक गिर के ऐसा कार्य कर सकता है। तो आने वाले छः महीने में भी ऐसा ही देखने को मिलेगा कि कई घृणित कार्य लोगों के द्वारा करे जाएंगे। तो ये मेरे हिसाब से दुनिया पर इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव हो सकता है। अब इंडिया की बात करते हैं कि भारत पे क्या प्रभाव पड़ सकता है। जब हम भारत की बात करते हैं तो वृषभ से देखना चाहिए, वृषभ लग्न की कुंडली से ही देखना चाहिए, गोचर वहीं से ऑब्जर्व करना चाहिए। अब देखिए जो ग्रहण लग रहा है वो भारत के लिए बारहवें स्थान में लग रहा है, तो सबसे पहले तो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हो सकते हैं। आने वाले कुछ छः महीनों में देखेंगे कि हम बॉर्डर पे कुछ डिस्प्यूट्स हो सकते हैं। दूसरा, जो दूसरी कंट्रीज़ के स्पाइज हैं वो भी बारहवें भाव से ही देखे जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे राहु भी हैं। जब भी ग्रहण लगता है तो राहु केतु का कुछ ना कुछ तो इन्वॉल्वमेंट होता ही है। तो अभी राहु इस ग्रहण में इन्वॉल्व हैं, तो फॉरेन स्पाइज जो हमारे देश में हैं वो थोड़ा सा प्रभाव डालने की कोशिश करेंगे, जिनको हम स्लीपर सेल्स कह सकते हैं। तो आप देखेंगे आने वाले कुछ छः महीनों में कुछ ऐसी चीज़ें उजागर हो सकती हैं, हमारी फोर्सेस के द्वारा कुछ ऐसे लोग पकड़े जा सकते हैं। देश को तोड़ने के विभिन्न हथकंडे अपनाए जाएंगे। आप देख भी रहे होंगे आजकल हो भी ऐसा रहा है कि देश को छोटे-छोटे चीज़ों में उलझाकर हमारे देश की जो अखंडता है उसको तोड़ने का प्रयास किया जाएगा विदेशी ताकतों द्वारा, क्योंकि कोई भी देश नहीं चाहता कि भारत स्ट्रांग हो। और ऐसा आने वाले छः महीनों में आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, जिसको कहते हैं डिवाइड एंड रूल। वही पॉलिसी आज के डेट में कई कंट्रियाज अपना रही है और इसका प्रभाव आपको आने वाले छः महीनों में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। सूर्य है, जब हम जब भी हम सूर्य की बात करते हैं तो पीपल इन पावर, बड़ी पर्सनैलिटी, पावरफुल पर्सनैलिटी, उनकी बात करते हैं। और जब ये बारहवें स्थान में हो रहा है ग्रहण, बारहवां स्थान जेल, जेल का है, हो सकता है आने वाले छः महीनों में कोई बहुत बड़ी पावरफुल पर्सनैलिटी, हो सकता है उनको जेल भी जाना पड़े या फिर उनके खिलाफ कोई बड़ा कानूनी मुकदमा स्टार्ट हो जाए। इसकी बहुत बड़ी संभावना बन रही है आने वाले छः महीने में, क्योंकि सूर्य की बात कर रहे हैं तो बहुत बड़ी पर्सनैलिटी कोई शायद जेल जा सकती है, जैसा मैंने कहा, या फिर किसी केस में वो उनको उलझा दिया जाएगा या फिर वो उलझ जाएंगे, अपनी ही गलती हो सकती है जिसके कारण उनको ये सब झेलना पड़ेगा। अब कोरोना की बात करते हैं। देखिए, कोरोना के केसेस बढ़ सकते हैं। मैंने दिसंबर में भी शायद कहा था कि कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ है, कोई भी पैंडमिक ख़त्म नहीं होता इतनी जल्दी, बार बार आता है, रीअकर होता है। अब क्योंकि ग्रहण बारहवें घर में लग रहा है, बारहवां स्थान है हॉस्पिटल्स का, यानी कि हॉस्पिटल्स में केसेस बढ़ेंगे, कोरोना के केसेस बढ़ेंगे, तो थोड़ा सा संभल जाए। आने वाले कुछ जो महीने हैं वो थोड़े से कष्टकारी हो सकते हैं। अब जब बारहवें भाव में ये सब कुछ होता है, ग्रहण लगता है और राहु भी आ जाता है, तो कोई बहुत बड़ा स्कैंडल उजागर होता है। बहुत ज़्यादा संभावना है आने वाले छः महीने में कोई बहुत बड़ा स्कैंडल हमारे सामने आ जाए। वो पॉलिटिकल स्कैंडल भी हो सकता है, और क्योंकि हम राहु की बात कर रहे हैं तो कोई बॉलीवुड या मीडिया, इनसे जुड़ा भी कोई बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आ सकता है। मैंने दुनिया की जब बात कर रहा था तो उसमें भी कहा था घृणित कार्य बढ़ेंगे, और राहु जब बारहवें में होते हैं, ग्रहण लगता है तो घृणित कार्य बढ़ते हैं।
जैसे कुछ केसेस हुए थे पिछले कुछ सालों में हुए, हमने देखा था कि मानवता एकदम शर्मसार हो गई थी, कुछ ऐसी हरकतें लोग कर देते हैं, कुछ ऐसी निम्न स्तर पर जा, निम्न स्तर भी खैर उसको नहीं बोल सकते, मानवीय स्तर से नीचे उतर के कुछ लोग घृणित कार्य करते हैं। वैसे ही कुछ घृणित कार्य, कुछ घटनाएं, कुछ आ, ऐसे अमानवीय कार्य हमारे देश में कुछ ऐसे जो जिनकी मानसिकता खराब होती है उन लोगों के द्वारा करे जा सकते हैं। मैं पहले कई बार बता चुका हूँ, ग्रहण, अमावस्या, पूर्णिमा, यही वो समय होता है जब अधिकतम नेचुरल कैलेमिटीज़ होती हैं और स्पेशली ग्रहण के आसपास तो ग्रहण के सूर्य ग्रहण के कुछ महीनों बाद तो कुछ नेचुरल कैलेमिटीज़ होती ही हैं और उसकी बहुत ज़्यादा संभावना इस सूर्य ग्रहण के बाद भी बनेगी। जब मैं इस पर कूर्म चक्र लगाता हूँ, कुछ नक्षत्रों की बात होती है, उसमें नक्षत्र देखने पड़ते हैं, तो उसके हिसाब से देश का जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, राजस्थान, गुजरात आदि, यहाँ पर कुछ संभावना बन सकती है। अगर वैसे ही देखूँ तो शायद नॉर्थ ईस्ट पार्ट में कुछ नेचुरल कैलेमिटीज़ घट सकती है। दूसरा, जब हम सूर्य की बात करते हैं तो जो पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ पर कोई दुर्घटना, नेचुरल कैलेमिटी घटती है, तो हो सकता है कि इन सब एरियाज़ में कुछ नेचुरल कैलेमिटी, कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए। बारहवां स्थान फॉरेन अफेयर्स का भी होता है और राहु भी कहीं ना कहीं फॉरेन की चीज़ों से संबंध रखते हैं। अब आने वाले छः महीनों में क्या होगा कि हमारा कुछ देशों के साथ जो फॉरेन संबंध है वो स्ट्रांग होगा, लेकिन कुछ कंट्रीज जानबूझकर हमारी कंट्री को टारगेट करेंगे, यानी कि इंडिया को टारगेट करेंगी। देश की छवि को ख़राब करने की प्रयास होगा कुछ पर्टिकुलर कंट्रीज़ के द्वारा। स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में दूरियां बढ़ेंगी और बहुत निम्न स्तर की राजनीति हो सकती है। और इसके साथ ही कोई बड़ी पॉलिटिकल पार्टी में भी आने वाले छः महीनों में दरार आ सकती है, बहुत ज़्यादा संभावना इसकी दिख रही है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए समय अच्छा होगा, हो सकता है कोई फॉरेन बड़ी इन्वेस्टमेंट हमारे देश में आ जाए या रेगुलर स्तर से फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई जाए, आती रहे। लेकिन एक जो नेगेटिव चीज़ दिख रही है, क्योंकि बारहवां स्थान स्थान कहीं ना कहीं तीर्थ स्थलों का होता है, जो रिलीजियस प्लेसेस होते हैं बड़े बड़े उनका भी होता है। हो सकता है कुछ आतंकवादी इंडिया के किसी बड़े तीर्थ स्थल को अपना एक निशाना बनाने की कोशिश करें, वहाँ पे कुछ नुकसान पहुँचाने की कोशिश करें। और ये भी हो सकता है कि किसी बड़े तीर्थ स्थल पे जो स्पेशली पहाड़ों पर है, वहाँ पर कोई प्राकृतिक आपदा भी आ सकती है। बारहवां भाव टर्मिनेशन के लिए भी देखा जाता है। जब हम किसी व्यक्ति की जॉब टर्मिनेशन की बात करते हैं तो हम बारहवां भाव देखते हैं। कभी-कभी मेरे पास कुंडली आती है कि अचानक से व्यक्ति को टर्मिनेट कर दिया। अभी परसों ही मैं देख रहा था, एक सरकारी एक सरकारी पोस्ट पे काम करते थे, उनको टर्मिनेट कर दिया किसी कारण से, तो वहाँ पे बारहवां भाव एक्टिवेट होता है बहुत। तो अब जब हम देश की बात कर रहे हैं तो ले ऑफ्स बढ़ेंगे। हमारी कंट्री में भी अभी तो पूरी दुनिया पे उसका प्रभाव चल रहा है, हमारी कंट्री में भी हो रहा है, लेकिन आने वाले स्पेशली छः महीनों में ले ऑफ्स बहुत तेज़ी से होंगे। और इसका प्रभाव किस पर पड़ेगा? सबसे ज़्यादा प्रभाव इसका सर्विस इंडस्ट्री पे पड़ेगा और आईटी इंडस्ट्री पर। आईटी इंडस्ट्री पे क्यों? क्योंकि यहाँ पे बुध भी अभी वक्री होने वाले हैं और यहीं पे ग्रहण के साथ होंगे, तो आईटी इंडस्ट्री और सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री जो होती है, बीपीओज आदि, उस पर इस ले ऑफ का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस बहुत बढ़ेंगे, लेकिन एक चीज़ हो सकती है कि आने वाले छः महीनों में गवर्नमेंट अपने टैक्स पॉलिसीज़ में कोई बहुत बड़ा बदलाव करे, बहुत बड़ा, छोटा मोटा नहीं, एक बहुत बड़ा बदलाव गवर्नमेंट अपनी टैक्स पॉलिसीज़ में आने वाले छः महीने में कर सकती है। एक चीज़ बहुत जो कष्टदायक थोड़ी सी दिख रही है कि कई कंट्रीज इस समय हमारे देश के खिलाफ बहुत सीक्रेट कॉन्स्पिरेसीज कर रही हैं और उसका भी एक नकारात्मक प्रभाव हमारे देश के खिलाफ देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से ये सारी चीज़ें हमारे देश के साथ आने वाले छः महीनों में घटित हो सकती है। मेष, आपके लिए सूर्य ग्रहण का ज़्यादा प्रभाव अगले आने वाले दो तीन हफ्तों में दिखेगा। आपको बस अपनी सेहत का ज़्यादा ध्यान देना है, अपनी मानसिक सेहत और शारीरिक सेहत दोनों का ही ध्यान देना है, क्योंकि ये सब कुछ आपके लग्न पर हो रहा है, तो मेष पर इसका प्रभाव सबसे ज़्यादा रहेगा। कंफ्यूज्ड बहुत रहेंगे, खर्चे थोड़े से बढ़ेंगे, अनिश्चितता जीवन में आ जाएगी। तो इसीलिए आने वाले दो तीन हफ्तों में आपको कुछ बड़ा कार्य नहीं करना, कुछ नया कार्य नहीं करना। जीवन को जितना सरल रख सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि सूर्य पर ग्रहण हो रहा है और सूर्य आपके पंचम भाव के स्वामी हैं, यानी कि बच्चों से थोड़ी दूरियां आ सकती हैं और स्पेशली जो स्टूडेंट्स हैं वो इस टाइम पे बहुत भ्रमित से रह सकते हैं। ओवरऑल मेष के लिए बस यही सुझाव दूंगा कि आने वाले दो तीन हफ्ते अपने जीवन को जितना सिंपल कर सकते हैं, जितना डिस्ट्रैक्शंस कम कर सकते हैं, अपने खाने को भी जितना सरल कर सकते हैं, सात्विक आहार आने वाले दो तीन हफ्तों में लेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर थोड़ा सा इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ओवरऑल जितना आप बैलेंस रहेंगे उतना आपके लिए जो नेगेटिव रिजल्ट है वो कम रहेंगे। जितना आपने अपने जीवन को कॉम्प्लेक्स किया, आने वाला जो दो तीन हफ्ते का समय है वो आपके लिए थोड़ा कठिन हो सकता है। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स, रक्त विकार और इन्फेक्शंस आपको बहुत तंग करेंगे। आपको केवल आने वाले कुछ दिन प्रतिदिन 108 बार महामृत्युंजय का जाप करना है। वृषभ, आपके लिए जो ग्रहण है बारहवें घर में लग रहा है, आपको बस ध्यान अपनी सेहत का बहुत देना है। अ, मानसिक सेहत, शारीरिक सेहत दोनों ही बिगड़ सकती है और अस्पताल के चक्कर लग सकते हैं। हो सकता है वो आपको अपने लिए जाना पड़े या घर के किसी सदस्य को लेकर जाना पड़े। खर्चे बहुत बढ़ेंगे। जो चीज़ आपको आने वाले कुछ, अ, दो तीन हफ्ते में ज़्यादा तंग करेगी वो है खर्चे आपके बहुत बढ़ेंगे।
धन संचय करने की कोशिश भी करेंगे तब भी नहीं हो पाएगा, लेकिन हाँ, क्योंकि धन स्थान के स्वामी और राहु दोनों ही बारहवें घर में हैं, अगर बाहर से संबंधित आपके कुछ काम है तो उसमें आपको लाभ मिल सकता है। अचानक से कार्य क्षेत्र में ट्रांसफ़र के आपके ऑर्डर आ सकते हैं या कुछ बदलाव अचानक से आ सकता है जो सकारात्मक तो होगा, अच्छा तो होगा, लेकिन आप शायद उसको ढंग से हैंडल नहीं कर पाएंगे। सेल्फ डायग्नोज करके कोई भी दवाई मत खाइएगा। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो इधर उधर से थोड़ी जानकारी लेकर अपने आप दवाई खाना शुरू कर देते हैं और उसके बाद उसके नेगेटिव प्रभाव होते हैं। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है डॉक्टर के पास जाइएगा या जो भी चिकित्सक उस पर्टिकुलर चीज़ को, कि जो भी डिजीज़ है या जो भी प्रॉब्लम है उसके चिकित्सक होते हैं उनके पास जाइएगा, फिर कोई दवाई खाइएगा, क्योंकि संभावना है कि आप सेल्फ डायग्नोज के कारण अपनी प्रॉब्लम्स को बढ़ाएंगे। बच्चों के साथ संबंध थोड़े बिगड़ सकते हैं, बच्चों के साथ तू-तू मैं-मैं हो सकती है। अम, ऐसा भी हो सकता है कि घर में ही कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ जाएं जो तथ्य अब तक सामने आए नहीं थे, उसके कारण भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान ज़्यादा देना है, अपने खर्चों पर और सेहत पर सबसे ज़्यादा आपको फोकस करना है। उपाय ये है कि आपको ओम महेश्वराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप आने वाले कुछ दिनों तक निरंतर करते रहना है। मिथुन Gemini, आपके लिए ग्रहण ग्यारहवें घर में लग रहा है। ग्यारहवां भाव इनकम का स्थान है, क्योंकि वहाँ पे लग्न के स्वामी भी वक्री हो जाएंगे। अब यहाँ पे इनकम बढ़ भी सकती है, अचानक से पैसा आ भी सकता है, लेकिन पैसा अनस्टेबिलिटी के साथ आएगा। आने वाले 2-3 हफ्ते आपके पास पैसा तो आएगा, लेकिन स्टेबल तरीके से नहीं। एक दिन आ गया, 2 दिन थोड़ा पैसा रुक गया, कहीं पे होल्ड अप हो सकता है, लेकिन धन कमाने के लिए अच्छा समय है, लेकिन आपका अपनी सेहत पर बहुत खर्चा होने वाला है। जब भी 11वें स्थान में कोई ग्रह आता है या कुछ ग्रहण लगता है या कुछ योग बनते हैं जो पैसा देने वाले होते हैं, साथ में सेहत पर खर्चा बढ़ने लग जाता है, क्योंकि भाव छठे से छठा है, तो सेहत पर खर्चा आपका बढ़ेगा। किसी को पैसा गलती से भी उधार मत दीजिएगा, वो पैसा वापस लेना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बृहस्पति भी इस ग्रहण के बाद 2 दिन बाद ही आपके 11वें घर में आ जाएंगे। तो हो सकता है कार्य क्षेत्र में अचानक से कुछ अच्छा आपको प्राप्त हो जाए, लेकिन हाँ, अगर आपकी कुंडली में इस समय दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं चल रही, तो जो मैंने ले ऑफ वाली बात कही थी सामान्य विश्लेषण में, या फिर जब मैं देश और दुनिया की बात कर रहा था, तो हो सकता है वो आपके साथ हो जाए। ले ऑफ वाला जो चीज़ चल रही है वो आपके खिलाफ उसका एक नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। जॉब आपकी हो सकता है जा भी सकती है अगर आपका दशा अंतर्दशा इस समय अच्छी नहीं चल रही। ध्यान आपको बस यही करना है कि आने वाले 2-3 हफ्तों में अपने खर्चों पर थोड़ा कंट्रोल करना है। ऐसे खर्चे नहीं करने जो अवॉइडेबल है, क्योंकि खर्च करने की जो आदत है वो आपकी इस टाइम पे कुछ बढ़ सकती है। शनि देव की दृष्टि भी इस समय आपके लाभ स्थान पर रहेगी और उस ग्रहण पर रहेगी, और शनिदेव क्योंकि आपके 8वें घर के भी स्वामी हैं, तो यहाँ से भी अनिश्चितता आ सकती है। आपके माता और पिता पर यह ग्रहण थोड़ा सा भारी पड़ सकता है। अपनी लोअर बॉडी आपकी लोअर बॉडी में अगर ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम है, कोई इन्फेक्शन है, कोई दिक्कत है, तो उसको सीरियसली लीजिएगा क्योंकि इस टाइम पे वो एग्जैजरेट हो सकता है। इसके साथ ही अपनी पब्लिक इमेज का भी आपको इस टाइम पे थोड़ा ध्यान देना है। उपाय ये करना है कि आपको ओम जटाधराय नमः इस मंत्र का आने वाले कुछ दिनों में लगातार यानी कि हर दिन 108 बार जाप करना है। cancer, आपके लिए ग्रहण आपके 10वें स्थान में लग रहा है। अब इसके दो प्रभाव हो सकते हैं। जिनकी कुंडली में दशा अंतर्दशा इस समय अच्छी चल रही है, अपनी कुंडली स्ट्रांग है, उनके लिए तो ये समय कार्यक्षेत्र में बहुत सकारात्मक बदलाव लेके आ सकता है। अचानक से ट्रांसफ़र, अचानक से प्रमोशन, अचानक से नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिल सकती है। लेकिन जिनकी कुंडली बहुत स्ट्रांग नहीं है, दशा अंतर्दशा फेवरेबल नहीं है, यहाँ पर उनके साथ कुछ नकारात्मक भी हो सकता है। आपके हाथ में आता आता प्रमोशन भी जा सकता है। हो सकता है बहुत संभावना इससे पहले बन रही हो कि आपको कोई नई रिस्पॉन्सिबिलिटी दे, आपका प्रमोशन हो, वो मौका जैसे मैंने कहा हाथ से आते आते निकल सकता है। और कुछ और नकारात्मक भी, जैसे मैंने ले की बात करी थी, उसके चांसेस भी आपके साथ बन सकते हैं। ये प्योरली डिपेंड करता है कि आपकी अपनी कुंडली कितनी स्ट्रांग है, तो एक ग्रहण का प्रभाव उस हिसाब से आपके आपके ऊपर थोड़ा एप्लीकेबल होगा। आपको बस ध्यान ये देना है कि अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ में आने वाले दो तीन हफ्तों के लिए एक बैलेंस बना के रखिएगा, क्योंकि इस ग्रहण को शनिदेव भी देख रहे हैं तो एक अनिश्चितता पूरे जीवन में आ जाएगी, उसके कारण कुछ गलत निर्णय भी आप ले सकते हैं। यहाँ पर बृहस्पति भी आ जाएंगे, नवम भाव के भी स्वामी हैं आपके लिए और छठे भाव के स्वामी हैं। नवम भाव के स्वामी का आना थोड़ा बहुत साथ आपको अवश्य देगा, लेकिन क्योंकि वो छठे घर के भी स्वामी हैं तो ऑफिस पॉलिटिक्स का भी आप भयंकर शिकार आने वाले कुछ दो तीन हफ्ते में बन सकते हैं। जैसा मैंने कहा, अगर दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं है, हाथ आती आती अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से निकाल कर किसी और को दे दी जाएगी। तो थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा कि आपकी कुंडली इस समय क्या कह रही है, आपकी जो पर्टिकुलर कुंडली है। ये तो एक सामान्य विश्लेषण होता है। घर के सदस्यों से जब बात करें तो बहुत आराम से करें, क्योंकि बहस हो सकती है। इसके साथ ही आपके घर में यदि किसी की तबीयत खराब चल रही है तो उसको सीरियसली इस टाइम पर लीजिएगा। आपको लोअर बैक की दर्द बहुत तंग करेगी और इसके साथ ही आपको कफ की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। उपाय आपके लिए ये है कि आपको ओम शशि शेखराय नमः, ओम शशि शेखराय नमः महादेव के इस मंत्र का आने वाले कुछ दिनों के लिए प्रतिदिन 108 बार जाप करना है। सिंह Leo, आपके लिए जो ग्रहण लग रहा है वो नवम स्थान में लग रहा है। ध्यान ये देना है कि अगर आप जॉब करते हैं, काम करते हैं, तो ये वो समय है आपका अपने मैनेजमेंट से, अपने बॉसेस से बहुत वाद विवाद हो सकता है। थोड़ा सा अपने आप को सीमित रखें, थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल रखें, क्योंकि एक सेंसिटिव टाइम हो सकता है। अचानक से ट्रांसफ़र के योग भी बन सकते हैं, क्योंकि ये स्थान दसवें से बारहवां स्थान है। मैंने ले वाली बात करी है अभी, जो मैं देश और दुनिया की बात कर रहा था। आने वाले कुछ महीनों में ले होंगे, बड़े स्तर पर होंगे। तो अगर आपका कार्य कुछ ऐसा है जहाँ पर इसकी संभावना बन रही है तो वो आपके साथ भी इस टाइम पर हो सकता है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। ये समय आपके पिताजी के लिए भी थोड़ा कष्टकारी हो सकता है और ये समय थोड़ा आपकी माताजी के लिए भी कष्टकारी हो सकता है, क्योंकि नवम भाव में ग्रहण लग रहा है, पिताजी का स्थान है और नवम भाव चौथे भाव से छठा स्थान है, यानी कि दोनों पर ही थोड़ा सा ये जो समय है भारी पड़ सकता है।
अचानक से किसी यात्रा पर ना जाएं, जितना आध्यात्मिक रह सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, जितना सात्विक रह सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी को भी कोई फेक कमिटमेंट, कोई फॉल्स कमिटमेंट मत कीजिएगा, उसके कारण आपके संबंधों में भी विकार आ सकते हैं। तो आपके लिए थोड़ा मिला जुला सा प्रभाव है। आपको बस ध्यान ये देना है कि आने वाले दो तीन हफ्ते जितना सरलता के साथ आप निभाएंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, एसिडिटी, जोड़ों के दर्द और हड्डियों की प्रॉब्लम आपको बहुत तंग करेगी। उपाय यह है कि आपको आने वाले कुछ दिन ओम जटाधराय इस मंत्र का, ओम जटाधराय नमः महादेव का इस मंत्र का प्रतिदिन आपको 108 बार जाप करना है। कन्या Virgo, आपके लिए आठवें भाव में ये ग्रहण लग रहा है। आठवां भाव अनिश्चितता का होता है, ग्रहण भी अनिश्चितता बढ़ाता है जीवन में। तो जो आने वाले कुछ दिन है, अनिश्चितता हर चीज़ में रहेगी, बैलेंस की कमी हर चीज़ में रहेगी। आपको बस ये ध्यान देना है कि आने वाला जो दो तीन हफ्ते का समय है, आपको सरलता के साथ, आपको ध्यानपूर्वक और धैर्य के साथ आपको बिताना है। पैसा अचानक से आ सकता है, उसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि अष्टम भाव में जब इतने सारे ग्रहों का योग होता है, भले ही ग्रहण हो, पैसा अचानक से आ सकता है, लेकिन पैसा आप गलत जगह पर लगा भी सकते हैं। तो पैसा किसी को उधार मत दीजिएगा, पैसों का कोई निर्णय हो उसको अपने आप मत लीजिएगा, किसी से पूछ पाछ कर, किसी से रा, राय मशवरा लेकर, किसी से सलाह लेकर ही आपको वो निर्णय लेना है। तो यही कहूँगा कि आने वाले जो दिन है वो सरलता के साथ, सात्विकता के साथ बिताइएगा। वैसे भी द्विस्वभाव का लग्न होता है तो कभी-कभी कंफ्यूज ज़्यादा रहते हैं कन्या लग्न के जातक, तो उसमें थोड़ा सा और इजाफा होगा। अपनी सेहत का बहुत ध्यान दीजिएगा, कोई इन्फेक्शन आपको तंग कर सकता है। आपको ओम विश्वेश्वराय नमः महादेव के इस मंत्र का आने वाले कुछ दिनों प्रतिदिन 108 बार जाप करना है। तुला, आपके लिए जो ग्रहण बन रहा है, ये ग्रहण लग रहा है, ये सप्तम भाव पे लग रहा है। सप्तम भाव शादी का भाव होता है। मैरिड लाइफ के लिए आने वाले दो तीन हफ्ते थोड़े कष्टकारी रहेंगे और अपनी पब्लिक इमेज का भी आपको बहुत ध्यान देना है। मैरिड लाइफ में ऑलरेडी प्रॉब्लम्स चल रही थी, सब कुछ ट्राई करके देख लिया, तो कहीं ना कहीं ये समय वो डाइवोर्स के प्रति भी आप लोग बढ़ सकते हैं। तो मैरिड लाइफ के लिए आने वाले दो तीन हफ्ते बहुत कष्टकारी हैं। अगर दशा अंतर्दशा इस समय अनुकूल नहीं है, अच्छे नहीं है आपके लिए, तो प्रॉब्लम्स और बढ़ सकती है। इसके साथ ही अगर आप बिजनेस करते हैं तो लाभ हो सकता है, लेकिन ज़्यादा रिस्क नहीं लेने। अपनी पब्लिक इमेज को लेकर, अपनी गुडविल को लेकर बहुत ध्यान देना है, क्योंकि स्थान चौथे से चौथा स्थान है, तो घर में भी थोड़ी कहा सुनी, थोड़ी नोकझोंक, थोड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती है। इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, किडनी की प्रॉब्लम आपको बहुत तंग कर सकती है। महिलाओं में यूट्रस संबंधित प्रॉब्लम, पुरुषों में प्रोस्टेट संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है और प्राइवेट पार्ट से जुड़े इन्फेक्शंस भी आपको तंग कर सकते हैं। उपाय यह है कि आपको ओम महादेवाय नमः इस मंत्र का आने वाले कुछ दिन 108 बार जाप करना है।
चलते हैं वृश्चिक की तरफ। आपके लिए जो ग्रहण लग रहा है ये आपके छठे स्थान में लग रहा है। यहाँ पे कभी-कभी ग्रहण अच्छा प्रभाव दे देता है, लेकिन आपको बस ध्यान ये रखना है कि गुस्से पे कंट्रोल करना है, फ्रस्ट्रेशन पे कंट्रोल करना है। फ्रस्ट्रेशन और एंगर दोनों ही अपनी चरम सीमाओं पर कई बार आने वाले कुछ दिनों में पहुंच जाएगा और उसके कारण थोड़ी नकारात्मकता आ सकती है, अपना ही नुकसान करा सकते हैं। मंगल का हमेशा प्रभाव आपके जीवन में रहता ही है क्योंकि आपके लग्न के स्वामी हैं और वो भी क्योंकि इस समय नीच अभिलाषी हैं, अष्टम में बैठे हैं। अचानक से कुछ ऐसा कर सकते हैं, अचानक से कोई ऐसी प्रतिक्रिया आप दे सकते हैं, अचानक से कोई ऐसा कार्य कर सकते हैं जिसका एक दूरगामी नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। कुछ कानूनी संबंधित कार्य अटक रहे थे उनको पूरा करने के लिए दो तीन हफ्ते का समय अच्छा है। इसके साथ ही अगर कोई पैसा रुका हुआ था उसको प्राप्त करने के लिए भी समय अच्छा है। बस अपने गुस्से पर, अपने फ्रस्ट्रेशन पर थोड़ा आपको कंट्रोल करना है। आने वाले कुछ हफ्तों के लिए पेट के रोग आपको बहुत तंग करेंगे। उपाय ये है कि आपको ओम रुद्राय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करना है आने वाले कुछ दिनों के लिए। तो आपके लिए जो ग्रहण लग रहा है वो पंचम भाव पे लग रहा है। बहुत कंफ्यूज रहेंगे, बहुत भ्रमित रहेंगे, बहुत एंग्जाइटी रहेगी। एंग्जाइटी ज़्यादा हमेशा होती ही है, मैंने कई बार बता चुका हूँ। अब क्योंकि पंचम भाव जो थॉट प्रोसेस से रिलेटेड होता है वहीं पे ग्रहण लग गया और जातकों की कुंडली में आने वाले दो तीन हफ्ते उसका प्रभाव देखा जाता है सूर्य ग्रहण का। तो बहुत एंग्जाइटी रहेगी, ओवर थिंकिंग बहुत रहेगी, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ सकता है। वह स्टूडेंट्स जिनका कोई एग्ज़ाम है, आपको बहुत फोकस रखना है, आप बहुत भ्रमित रहेंगे, छोटी-छोटी गलतियां कर सकते हैं, इसके कारण आपके एग्ज़ाम में कुछ नकारात्मक हो सकता है। लव लाइफ के लिए स्पेशली ये जो ग्रहण है थोड़ा प्रॉब्लमेटिक, थोड़ा चिंताजनक ज़्यादा दिख रहा है। जिनके रिलेशनशिप में ऑलरेडी प्रॉब्लम्स आ रही थी, हो सकता है वो बात ब्रेकअप तक पहुंच जाए। आपको अपनी मानसिक सेहत का बहुत ध्यान देना है। ओवर थिंकिंग जितनी कम रखेंगे आने वाले दिन आपके लिए उतने बेहतर रहेंगे। जहाँ पे ओवर थिंकिंग की तरफ आप बढ़े वहीं पे आपकी एंग्जाइटी बहुत बढ़ेगी। आपके बच्चों के लिए भी ये ग्रहण थोड़ा हानिकारक हो सकता है, उनकी सेहत का ध्यान दें और आपका अपने बच्चों से कुछ वाद विवाद भी हो सकता है। आने वाले दो तीन हफ्ते आपको आपको पेट के रोग बहुत तंग करेंगे। उपाय यह है कि आपको महामृत्युंजय मंत्र का आने वाले कुछ दिन प्रतिदिन 108 बार जाप करना। मकर Capricorn, आपके लिए चौथे भाव में ग्रहण लग रहा है। चौथा भाव घर का होता है, माता का होता है, इमोशंस का होता है। जब भी इस स्थान पर कोई बुरा योग बनता है तो इन सब चीज़ों से संबंधित कुछ नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। तो अपनी माता जी की सेहत का ध्यान दीजिएगा आने वाले दो तीन हफ्ते। अपने घर की स्त्रियों का ज़्यादा ध्यान दीजिएगा क्योंकि घर की महिलाओं की तबीयत थोड़ी बिगड़ती है। इसके साथ ही नेगेटिव सोच आपकी ज़्यादा हो सकती है, उसके कारण आपका पर्सपेक्टिव पूरा दुनिया को लेकर, लोगों को लेकर बदल सकता है। तो जब हम नेगेटिव सोचते हैं, हम गलत निर्णय भी लेते हैं, गलत पर्सपेक्टिव से निर्णय लेते हैं, उसका भी एक नकारात्मक प्रभाव होता है। अगर प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं, दो तीन हफ्ते रुक जाइए। घर में मरम्मत अचानक से करनी पड़ सकती है, कुछ प्रॉपर्टी का कार्य आपका अटक सकता है और यहाँ पर छोटे मोटे एक्सीडेंट के योग भी बन सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का ध्यान देना है। घर में माहौल थोड़ा ग्लूमी सा रहेगा, यानी कि थोड़ा नकारात्मक सा रहेगा, उच्चाट सा माहौल रहेगा, छोटी छोटी बातों पर बहस हो जाया करेगी।
अगर आपको हृदय संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, आने वाले दो तीन हफ्ते आपके लिए थोड़ा कष्टकारी हो सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको आने वाले कुछ दिन प्रतिदिन 108 बार महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना है। कुंभ, आपके लिए जो ग्रहण बन रहा है वो तीसरे भाव में लग रहा है। अब तीसरा भाव और ग्रहण बहुत बुरा प्रभाव नहीं देता ग्रहण यहाँ पर, लेकिन फिर भी जब ग्रहण बनता है उसके दो तीन हफ्ते कुछ नकारात्मक प्रभाव आते हैं उस संबंध में। तो ये भाई बहनों के स्थान पे बन रहा है, तो भाई बहनों की तबीयत बिगड़ सकती है, भाई बहनों के साथ वाद विवाद हो सकता है, अचानक से यात्राओं पर ना निकले, अचानक से कुछ लिए गए निर्णय आपके लिए बहुत नकारात्मक रिजल्ट दे सकते हैं। तो आने वाले कुछ दो तीन हफ्ते आपको अपने एक्साइटमेंट के लेवल पर थोड़ा कंट्रोल करना है, क्योंकि ओवर एक्साइटेड आप बहुत चीज़ों को लेकर रहेंगे और उस ओवर एक्साइटमेंट के कारण आप अपना ही नुकसान कई बार कराएंगे। अचानक से यात्रा का प्लान ना बनाएं, अचानक से खर्चे ना करें और इसके साथ ही घर में भी थोड़ी व्यवस्था कायम रखें। कुछ भी डिसऑर्गेनाइज ज़्यादा रहा तो उसके कारण घर में भी माहौल थोड़ा सा ख़राब हो सकता है। अपने कम्युनिकेशन पर भी ध्यान दें, क्योंकि ये वो समय है आने वाले कुछ हफ्ते जब आप बोलेंगे कुछ और उसके अलग-अलग मतलब निकाले जाएंगे। साहस रहेगा, पराक्रम रहेगा, लेकिन जैसे मैंने कहा ये दोनों चीज़ें मिलकर कभी-कभी ओवर एक्साइटमेंट की तरफ भी व्यक्ति को लेके जाती है। तो इन सब चीज़ों पर आपको कंट्रोल करना है। गले के रोग और थायराइड संबंधित रोग बहुत तंग करेंगे आपको। आने वाले कुछ हफ्ते प्रतिदिन ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना। Pisces मीन, आपके लिए जो ग्रहण है वो दूसरे स्थान में लग रहा है, धन स्थान में। अब मैं कई बार बता चुका हूँ, यहाँ पे कभी-कभी ग्रहण या राहु, आ, कुछ नीचे ग्रह, पाप ग्रह, क्रूर ग्रह धन के संबंध में अच्छा प्रभाव दे सकते हैं। तो हो सकता है धन अचानक से बढ़े, लेकिन ये भी हो सकता है कि आप पैसा कमाएं तो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है जो बिजनेस करते हैं उनको पता होगा कि आ, काम हो जाता है, सब कुछ हो जाता है, लेकिन पेमेंट अटक जाती है, पेमेंट डिले हो जाती है। ऐसा नहीं कि मिलती नहीं है, लेकिन बहुत लोग इन्वॉल्व होते हैं, हो सकता है किसी की पेमेंट रुक जाए, किसी की पेमेंट डिले हो जाए, तो उसके कारण आपके पास भी पैसा थोड़ा डिले के साथ आए। तो ये संभावना है कि आपका काम बढ़ेगा, आपका, आपके पास पैसा अवश्य आएगा, लेकिन थोड़ा रुक रुक कर आएगा। दूसरा, हम सूर्य की बात कर रहे हैं तो कुछ सरकारी कार्यों में खर्चा हो सकता है। अभी अप्रैल से लेकर जुलाई तक टैक्स का भी टाइम है जब लोग अपनी टैक्स रिटर्न्स भरते हैं, तो हो सकता है अगर आपने अच्छा खासा पैसा कमाया पिछले साल तो टैक्स पर भी अच्छा खासा पैसा जाएगा। जीएसटी आदि पर अगर आप ट्रेडर हैं, बिजनेस करते हैं, अगर आप उस कैटेगरी में आते हैं तो जीएसटी के कारण भी आपको इस आने वाले कुछ हफ्तों में पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा। यानी कि सरकारी कार्यों पर आपका थोड़ा ज़्यादा खर्चा आने वाले दो तीन हफ्तों में हो सकता है। कुछ भी सरकारी कार्य हो उसको अटकाइएगा मत, क्योंकि वो आगे चलकर आपको थोड़ा नुकसान दे सकता है। तो पैसा अवश्य आएगा, काम अवश्य बढ़ेगा, लेकिन चीज़ों को ऑर्गेनाइज रखिएगा, क्योंकि काम का प्रेशर आपके ऊपर थोड़ा ज़्यादा हो सकता है।
जो लोग जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, समय ठीक रहेगा। ध्यान बस इस चीज़ का देखना है कि कुटुंब स्थान भी है, तो घर में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, वाद विवाद हो सकते हैं, थोड़ा घर के सदस्यों की तबीयत खराब हो सकती है, तो चीज़ों को सरल रखिएगा अपने घर में। और जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों के रोग, दांतों के रोग, पेट के रोग आपको बहुत तंग करेंगे। उपाय यह है कि आने वाले कुछ दिन ग्रहण के बाद आपको प्रतिदिन महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना है 108 बार। आशा करता हूँ ये सूर्य ग्रहण का जो मेरा वीडियो है ये आपको पसंद आएगा, आपके काम आएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।